तो है दोस्तों मैं शीवान ही और आप सभी का स्वागत है बारशीवी एजूकेशन में तो दोस्तों आज हुए वीडियो है वो दो पार्ट में होने वाली है आज पहला पार्ट है जिसमें आज हम बात करेंगे जो हाली में एरफोस एप के स्टेटेजी और साथ ही बात करेंगे किस सब्जेक्ट की कौन-कौन से टॉप स्कूरिंग टॉपिक है कि किन-किन टॉपिक को स्ट्रॉंग करना है और साथ ही बात करेंगे फुल स्टेटेजी कि कैसे इस बाहां हंडे परचन एफकेट में सेलेक्शन हो पाए दोस्तों नेक्स कर लेते हैं कि apply online की डेट के जो कि 15 जून से लेकर 14 जुलाई तक है तो दोस्तों हाली में apply online की डेट चल रही है तो आप जुलाई का वेट ना करें जल्दी जल्दी फॉर्म को फिल अप करें और अपने प्रिपरेशन में लग जाए तो दोस्तों बात कर लेते हैं कि एक्जाम टॉप स्कॉरिंग टॉपिक है जो आपको एपकेड में सेलक्सन दिलाने में 100% help करेंगी तो दोस्तों बात करते हैं कि education qualification में क्या major changes आहें पर दोस्तों जो टॉल्द में रिकॉर्मेंट थी 60% की वह घटकर आप 50% हो गए with physics and maths तो दोस्तों यह Air Force दोरा एक अच्छा decision लिया से निकलिए सबसे पहले वेकंसी निकलिए फ्राइंग ब्रांच में ग्राउंड डूटी टेक्निकल ग्राउंड डूटी नॉन टेक्निकल एंसे स्पेशल एंट्री और मेंट्रोजी एंट्री में दोस्तों बहुत साइग के मायंड में confusion होती है कि पेपर किस language में आता है पे और दोस्तों negative marking होती है एक marks की मतलब दोस्तों जो आपका एक question गलत है वो तो गलत है पर दोस्तों जो आपके सही question है उस में से भी 1 marks आपके कट जाएंगे तो दोस्तों बात कट लेते हैं कि एक्जाम में किसकी सब्जेक्ट चैस और हपाइब सब्सस्ति विए को सस्तों healthy sector जो कटीत अंग्या सब्जेक्ट तो आपको सबसे ज्यादा करना इस निंग को दोस्तों आगे बात करने वाले हैं कि पांच कोशन आएंगे और इसका में जी कि लिखा है क्योंकि इसमें जी किसे इसके से रिलेटेड रिकॉशन आएंगे दोस्तों इसी प्रकार के और भी question पूश सकता है अब दूसरे बात करते है odd one out जिसमें 5 question आएंगे dot figure जिसमें 5 question आएंगे picture completion जिसमें 5 question आएंगे when diagram जिसमें 5 question आएंगे और picture series जिसमें 7 question आएंगे दोस्तों यह थे reasoning के important important topic जिनें आप strong कर लिजिए तो दोस्तों आप बात करते हैं कि match में कौन-कौन से important important topic है इसमें आपसे पहला है percentage, profit and loss, ratio proportion, SI, CI, decimal operation, time and distance, board and stream, average और train दोस्तों यह थे match के important important topics तो दोस्तों आप बात कर लिएते हैं कि English में कौन-कौन से important important topics है English में आपसे पहला important errors दोस्तों error में आपका noun, pronoun, adjective, word दोस्तों आपका basic clear हो जाएंगे, तो अब बात कर लिएते हैं कि हमारा basic कैसे clear होगा तो दोस्तों इससे next video में मैं लाने वाली हूँ कि कि subject के कौन से important book है जिससे आपके सारे confusion solve हो जाएंगे दूसरा बात कर लिएते हैं words, passage, spelling errors and close test तो दोस्तों ये थे English के important topics तो दोस्तों अब बात करते हैं कि general awareness में कौन-कौन से important topics है तो उसमें सबसे important है current affairs अब बात करते हैं कि current affairs में कौन-कौन से important topics है उसमें सबसे important हैं दोस्तों कोरोना वायर्स तो दोस्तो कोरोना वायर से related जो भी important question है आप उन्हें याद कर लिजिए उसके बाद है books and authors, sports person, national parks, dams, lakes, president, vice president, prime minister and governance दोस्तो जो इन से related important question है आप उन्हें याद कर लिजिए तो दोस्तो ये थे general awareness के important topics तो आप इने कम strong कर लिजिए तो दोस्तो ये थे साइस subject के important topics तो अब बात करते हैं सबसे important topic जो की है previous year paper दोस्तो आपको daily night में एक या दो set daily solve करना है और फिर उसका analysis करना है तो दोस्तो जब आप essay daily रोज करेंगे तो आप अपने exam में देखेंगे कि आपके 100 question में से 22 या 23 marks के question आपको as it is मिलेंगे दोस्तो अगर आप daily essay set को solve करेंगे तो आपका 100% इस बार एपकेट में selection हो जाएगा दोस्तो ये जो एरफोर्स एपकेट की job है वह best job में से एक है और personally अगर मैं कहूँ तो मेरे सबसे अच्छे job में से सबसे टॉप पर है तो दोस्तो अगर आपको ये मौका मिल रहा है तो आप इसका 100% पायदा उठाए और एरफोर्स एपकेट में इस बार 100% selection ले तो दोस्तो ये था वीडियो का part first तो दोस्तो जो इससे next वीडियो आने तो लाइक कीजिए अपमें दोस्तों के साथ जाए शेयर कीजिएगा अगर अभी तक आप है चाहिए सबसे पहले वीडियो आपके पहुंसके और हाँ दोस्तों मुझे इंस्टाइगाम में फॉलो कर सकते हैं मेरा यूजर नेम सिवांडर डबल फोर टू है तो फिर मिलते ह नमस्कार